मैं मीडिया के सीमांचल बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अरीबा खान। कटिहार के मुफस्सिल इलाके के हफलागंज गांव से आई एक महिला ने चार हाथ और चार पैर वाले बच्चे को जन्म दिया है। महिला और बच्चा दोनों सुरक्षित हैं, लेकिन अफवाह के चलते अस्पताल में बच्चे को देखने के लिए भीड़ लग गई। अफवाह के चलते लोग बच्चे को अवतार तक बताने लगे। बच्चे के पिता राजू शाह ने कहा कि कई बार अल्ट्रासाउंड कराया था, लेकिन अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में मालूम नहीं हुआ कि बच्चे में विकलांगता है। सदर अस्पताल के चिकित्सक डॉक्टर शशि किरण ने कहा कि इसे अद्भुत बच्चा कहना सही नहीं है, ये शारीरिक रूप से दिव्यांग है। उन्होंने कहा कि गर्भावस्था या गर्भधारण के दौरान किसी कारण बच्चे में ये विकलांगता आई होगी, जो कि गर्भ में रहते पता नहीं चल पाया, इसलिए ऑपरेशन कर बच्चे को गर्भ से निकाला गया है।
पहले तो इसको अद्भुत बच्चा नहीं बोलना चाहिए क्योंकि he is physically handicap. Physically handicap होने के साथ वो कंजेनाइटली एबनॉर्मल भी है। तो ये हुआ है इसलिए कि मदर में कुछ कमी होगी या फिर ट्विनिंग के समय में ऐसे होता है कि अगर ट्विन प्रेगनेंसी है उस समय कुछ एबनॉर्मलिटी होती है जो अर्ली स्टेज में अगर डिटेक्ट हो जाए तो हम लोग टर्मिनेट कर देते हैं तुरंत से बेबी को। नहीं डिटेक्ट करने पे इतना बड़ा बच्चा नॉर्मल तरीके से नहीं हो सकता है, ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाता है, तब हम लोग को ऑपरेशन करके उसे निकालने की ज़रूरत होती है।
चार हाथ और चार पैर वाले बच्चे के जन्म की ये कोई पहली घटना नहीं है। ऐसे दर्जनों बच्चे जन्म ले चुके हैं। जानकारों के मुताबिक सर्जरी कर अतिरिक्त हाथ और पैर हटा दिए जाते हैं, जिसके बाद बच्चे सामान्य जिंदगी जी सकते हैं। अररिया के झमटा और रामपुर मोहनपुर में जिले के बीचों बीच बहने वाली पनार नदी पर आखिरकार पुल का शिलान्यास रविवार को किया गया। झमटा महिसाकोल घाट और रामपुर मोहनपुर घाट पर बनने वाले दोनों पुलों का शिलान्यास अररिया सांसद प्रदीप कुमार सिंह, अररिया विधायक आबिदुर रहमान और जिला परिषद अध्यक्ष आफ्ताब आलम पप्पू ने किया। झमटा महिसाकोल घाट पर कुल सात करोड़ बत्तीस लाख की लागत से ये पहला पुल बनेगा। रामपुर मोहनपुर घाट पर छह करोड़ तेरह लाख की लागत से इस पुल का निर्माण कराया जाएगा। दोनों पुलों पर काम तेजी से हो रहा है। सोमवार को उत्तर दिनाजपुर जिले के करणदीघी थाना अंतर्गत बलिया इलाके में नेशनल हाईवे 34 पर पिकअप वैन और बाइक की टक्कर में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। दोनों बाप बेटे बताए जा रहे हैं। मृतकों के नाम शेख शाकिर और शमीम अख्तर बताए जा रहे हैं। वे करणदीघी के रसाखोवा के भोपला गांव के रहने वाले थे। सोमवार को दोनों बाइक से कहीं जा रहे थे। इसी दौरान दूसरी ओर से आ रही एक पिकअप वैन से उनकी जोरदार टक्कर हो गई, जिससे मौके पर ही बेटे की मौत हो गई और पिता को गंभीर हालत में रायगंज मेडिकल कॉलेज ले जाया जा रहा था कि रास्ते में ही उन्होंने भी दम तोड़ दिया। खबर पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। किशनगंज में एआईएमआईएम के बहादुरगंज विधायक अंसार नईमी ने नीतीश कुमार के शराबबंदी कानून का स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि बिहार में शराबबंदी कानून धरातल पर नहीं उतर पा रहा है, जिसके लिए प्रशासन जिम्मेदार है। विधायक ने कहा कि बिहार में शराब की तस्करी चरम पर है और लगातार जहरीली शराब के सेवन से लोगों की मौत हो रही है, जिसका जिम्मेदार भी जिला प्रशासन है। इस कानून को सख्ती से लागू करने की जरूरत है।
देखिए, ये शराबबंदी का जो कानून है, हम लोग तो इसको बहुत अच्छा समझ रहे हैं। नीतीश कुमार जी का हम समझते हैं कि ये मतलब क्या कहा जाए, वो ज़बरदस्त स्ट्रोक था, लेकिन प्रशासनिक स्तर पर ये उतना मतलब ये नहीं हो पा रहा है। हर जगह आज स्मगल होकर के शराब हर जगह उपलब्ध है, तो इसका ये प्रशासन का कहीं ना कहीं चूक है। प्रशासनिक स्तर पर इसमें ये किया जा रहा है। मुख्यमंत्री जी तो मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं, ठीक है, उनका सारा कुछ चल रहा है अपने स्तर से, लेकिन वो आदमी जो प्रशासन के जो आदमी है, ये लोग अगर मजबूती से इसको अगर रोकने का काम करेगा तो हम नहीं समझते हैं कि ये फूलेगा फलेगा बिहार में।
कटिहार सदर अस्पताल को बाइक एम्बुलेंस अर्थात मोबाइल एम्बुलेंस की सुविधा उपलब्ध करा दी गई है। दरअसल ग्रामीण इलाकों में छोटे रास्तों तक पहुंचने के लिए इस सुविधा का लाभ लिया जा सकेगा। खासतौर से दुर्घटना के शिकार या फिर गर्भवती महिलाओं को अस्पताल तक पहुंचाने में ये सुविधा मददगार साबित होगी। इस एम्बुलेंस में ऑक्सीजन के अलावा अन्य व्यवस्थाएं भी दी गई हैं, जिससे मरीजों का प्राथमिक उपचार किया जा सके। बागडोगरा के बैंगडूबी रास्ते पर एक चलती गाड़ी में आग लग गई, जिसमें उसका चालक बाल बाल बच गया। सीमेंट लदी गाड़ी से धुआं निकलता देख जैसे ही चालक ने गाड़ी बंद की तो गाड़ी में आग लग गई। घटना की खबर पाकर बेंगडूबी सेना की छावनी से एक दमकल मौके पर पहुंचा और आग को काबू में किया। सोमवार को Kishanganj जिले के 15 से 18 वर्ष तक के शत प्रतिशत किशोर और किशोरियों को सफलतापूर्वक कोविड 19 वैक्सीन का टीका लगाने के लिए जिला स्तरीय समन्वयक बैठक जिला सभागार में डीएम डॉक्टर आदित्य प्रकाश की अध्यक्षता में हुई। बैठक को संबोधित करते हुए जिलाधिकारी ने कहा कि उक्त परीक्षाओं में 15 से 18 वर्ष के 26,000 परीक्षार्थी शामिल होंगे। ऐसे में लाभार्थियों की भीड़ जुटने से कोविड संक्रमण के प्रसार की संभावना है। इसकी रोकथाम के लिए आवश्यक है कि सभी योग्य लाभार्थियों का टीकाकरण परीक्षा से पूर्व पूरा कर लिया जाए। अररिया के फॉरबिसगंज शहर से सटी मटियारी पंचायत के वार्ड संख्या पाँच भजनपुर गांव में अग्नि पीड़ितों के बीच सीओ संजीव कुमार ने कंबल और चेक वितरित किया। गौरतलब हो कि बीते 14 जनवरी की देर रात अगलगी की घटना हुई थी, जिसमें चार परिवारों के सामान सहित मवेशी भी जलकर राख हो गए थे। कटिहार में जिला परिषद अध्यक्ष और उपाध्यक्ष ने सोमवार को जिला परिषद के सभागार में पहुंचकर पदभार ग्रहण किया। इस मौके पर डीडीसी ने जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि सिंह और उपाध्यक्ष इशरत परवीन का स्वागत किया। अध्यक्ष और उपाध्यक्ष ने कहा कि पंचायतों के विकास से जुड़े तमाम काम को नियमानुसार करवाना ही उन लोगों का प्रमुख उद्देश्य रहेगा। सोमवार को अररिया पुलिस और एएलटीएफ की टीम ने मद्य निषेध अभियान के तहत जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में छापेमारी अभियान चलाया। अलग अलग थाना क्षेत्र से देसी विदेशी शराब के साथ तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार बथनाहा ओपी, प्लासी और नरपतगंज थाना क्षेत्र में पुलिस और एएलटीएफ द्वारा मद्य निषेध अभियान के तहत संयुक्त रूप से छापेमारी की गई, जिसमें कुल तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया। मौके से 20 लीटर देसी शराब, 9 लीटर नेपाली शराब और 2.65 लीटर अंग्रेजी शराब बरामद की गई है। गिरफ्तार तीनों व्यक्तियों को जरूरी पूछताछ के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है।
अररिया नगर थाना पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर अपराध की योजना बना रहे तीन व्यक्तियों को बस स्टैंड के समीप से हथियार के साथ गिरफ्तार किया। रविवार की शाम अररिया नगर थाना अध्यक्ष कुमार अभिनव को गुप्त सूचना मिली थी कि कुछ लोग बड़ी आपराधिक घटना की योजना बना रहे हैं। सूचना मिलते ही नगर थाना अध्यक्ष दलबल के साथ शहर के बस स्टैंड स्थित एक गैस गोदाम के पास पहुंचे, जहां पर दो बाइक के साथ चार लोगों को देखा गया। वे पुलिस का वाहन देखकर अपनी बाइक छोड़कर भागने लगे। इसी क्रम में पुलिस बल द्वारा उनमें से तीन लोगों को खदेड़कर पकड़ लिया गया, जिसके पास से एक पिस्टल व तीन जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं, जबकि एक व्यक्ति अंधेरे का फायदा उठाकर भागने में सफल रहा। आज के लिए इतना ही। सीमांचल की बड़ी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट मैं मीडिया डॉट इन पर भी जा सकते हैं। आज आपके बीच इन खबरों को लाने वाले हमारे साथी हैं मेराज खान, सैयद शादाब, तहसीन अली और रविंद्र यादव।